हलो और नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है जाज आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरी ट्यूटिप चैनल वॉन्टेड गाइज जिस फोन का जिसका हम सब को बहुत ही जादा इंतजार था फाइनली यहां पे वो फोन लांच हो जुका है लिनोवो की तरफ से आने वाला Z5 जो कि लिनोवो ने टीज किया दा कि 45 डे की बैटरी होगी यहां पे आपको 4 डेबी की स्टोरेज मिलेगी आपको बिना नौच वाला एक एज-टो-एज पतला फुल स्क्रीन वाला फोन मिलेगा तो यहां पे लिनोवो ने धोखा दे दिया है फोन लांच किया है और यहां पे दोखा दे दिया हम सबको मगर यहां पर लिनोवो ने दोखा दिया तो मन करता है यार लिनोवो पे अपनी बढ़ास निकाले मगर जो फोन लॉँच किया है वह भी बहुत जबरतस्त फोन है बिद्रबतस्त प्राइस के साथ आता है जो प्राइस है फोन की वह सिर्फ 13,000 रुपे जी हाँ छे जी बी रेम की प्राइस जो है वो है सिर्फ तेरा हजार रुपे तो गाईज आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ लिए नोवो जेड फाइफ जो कि मोस्ट अपे डिवाइस था उसका यहाँ पे आपको सारे के सारे फीचर्स बताने वाला हूँ A to Z फीचर्स बताने वाला हूँ और यह भी बताने वाला हूँ कि क्या यह आपको फोन परचेस करना चाहीए या फिर नहीं तो गाईज अगर आपको ये वीडियो बसंद आती है तो वीडियो को लाइक करने के साथ आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और साथ में बैल आइकन को भी दबा दीजीगा क्योंकि मैं आपके डेली इंटरस्टिंग वीडियो लेकर क्या आता रहता हूं गाईज तो गाईज आज के सुद्ध पर अन्बॉक्सिंग जो है वो लिनोवो जट टू की टाइम वेस्ट नहीं करते हैं गाईज बैया लिनोवो जो है यहां पर एक लिनोवो जट फाइफ फोन लाँच करने वाला था और यहां पर बहुत सादा उसने हाइप करने थी कि यह फोन में ऐसा होगा वैसा होगा फोन में फूल एचिडी डिस्प्ले आप मदलब फुल स्क्रीन ही स्क्रीन मिलेगी बेजल लस्ट बिलकुल कम्प्लीट बेजल लस्ट कोई आपको नौच नहीं दिखे ये तो सबी को हिरान किया था कि यह लिनयोव जबिश्टिवे होगा लिनयोवर का बहुती जबर्दस फोन होगा मंगर ऐसा नहीं है लिनयोवर वनो RJ किया है और लिनयोवर ने जहाँ पैया डिल तो यहां पैया दोन पढमार दोगद क Spec Sahas Sul Master तो तेरा हजार रुपे चाइनीज प्राइस को अगर हम इंडिन रुपेस में गनवर्ट करें तो तेरा हजार चाइन पांच रुपे के आसपास जो के 6GB रहें वाले यहां पे वेरिंट्स के आपको मिलेगी तो प्राइस बहुत ही बढ़ी है मगर फोन क्या है तो चलिए एक आपर फोन के उपर नज़र डाल देते हैं यहां पे लिनुव बहुत है कि बिल्कुल नौच वाला डिस्प्लेइ नहीं देंगे बिल्कुल यहां पे कंप्लीट बेजल एस फोन देंगे तो ऐसा नहीं है लिनुव यहां पे दे रहा है आपको आइफोन 10 की तरह ही नौच ज मगर यहां पे जो बेजल्स आपको नीचे मिलते हैं वो बहुत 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 कम मिलते हैं बाकी सबी फोन के मुकाबर मेरे को लग रहे हैं यहां पे वन प्लस 6 यहां पे फीवो एक्स 21 यहां पे वेवो वी 9 यहां पे इन सबी मुबाइल फोन से इन में जो है बेजल्स वो कम देखने को मिल जाता है आपको नीचे की तरफ iPhone से तो थोड़े ज़ादा ही है मगर बाकी mobile phone से काफी काफी कम आपको बेजल नीचे की तरफ दिख जाते है Guys, यहाँ पे camera की बात करते है तो front में आपको मिलता है 8 Megapixel का camera, अच्छा camera है यहाँ पे जो pixel size है वो भी कमाल का है low lighting में आपको अच्छी photo देवाएगा rare में आपको मिलते हैं dual camera का setup 16 plus 5 कमाल का है यहाँ पे LED flash के साथ और camera भी उसी तरह से यहाँ पे उन्होंने किया है यहाँ पे लगाया है जिस तरह के iPhone 10 में था जो कि आपको Redmi Note 5 में मिलता है 15,000 की कीमत में Lenovo आपको provide गाता है सिर्फ 13,000 में तो यार यह एक बड़िया काम किया है आपको display कोन सा मिल रहा है notch वाला, full HD plus display camera आपको dual trailer में मिल रहा है आपको यहाँ पे 636 का processor मिल रहा है storage की बात की जाए तो आपको मिलते हैं दो वेरियल्स, एक है 6GB RAM 64GB जिसकी price है करीबें 13,000 और दूसरा है 6GB RAM 128GB इंडर्नाल storage जिसकी price है करीबें 16,000 17,000 में तो भाया जी यह जो phone है अपनी price के हिसाब से बिलकुल कमाल के phone है आपको यहाँ पे purchase से यह phone better है यहाँ पे Redmi 8 Special Edition SC से जो है वो बहतर है इन सभी से जो MI8 है उससे ने MI8 Special Edition SC से यहाँ पे यहाँ पे यह जो है मतलब बहतर है उन दोनों phone की Nokia X6 की और यहाँ पे MI8, MISC की सभी की वीडियो मैं डाल चुका हूँ लिंक डिस्क्रिप्शन में जा करके देख लीजिए बात करते है बैटरी के आपको मिलता है 3300 mh की बैटरी यह बैटरी भी इस phone में कमाल की मिलती है यहाँ पे Xiaomi देता है Redmi Note 5 में 4000 4000 के तोने मिलती में 3300 mh बैटरी 636 प्रोसेस के साथ काफी एफिशन प्रोसेसर है कमाल की आपको एक दिन का बैटरी बैकप मिल जाएगा Android की बात करें तो आपको Android Oreo बोक्स मिलता है यहाँ पे गाईज और कुछ बात करें आपको यहाँ पे Type-C मिलता है Fast Charging फोन सपोर्ट करता है मगर यहाँ पे डबे में Fast Charging नहीं मिलता 5 Volt 2 Ampere का Charger मिलता है यहाँ पे आपको मिलता है Type-C Port तो भाई यह यह भी कमाल है पज़र सेग्मेंट में आपको 636 यहाँ पे आपको रैम बढ़िया कैमरा बढ़िया, बैटरी बढ़िया यहाँ पे नौच वाला डिस्प्लेय मिल रहा है आपको मिल रहा है यहाँ पे Type-C Port तो भाई यह सब कुछ यहाँ पे Lenovo कमाल कर चुका है Fingerpin sensor आपको पीछे मिल जाता है और सभी तरह के sensors मिल जाते है तो भाई यह फोन जहाँ बढ़िया है आप यहाँ पे फोन जब इंडिया में आए तो ज़रू से purchase कर लीजएगा आज की वीडियो में बस इतना ही यहाँ पे अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रू से like कर दीजिए चैनल को subscribe कर लीजिए क्यूंकि यहाँ पे कल मैं जो है giveaway contest लेकर के आने वाला हूँ Y2 का जो कल इंडिया में लाँच होगा उसी वक्त मैं unboxing करके आपको मेरे पास फोन आ चुका है unboxing यह वीडियो तयार हो चुकी है सिर्फ यहाँ पे मेरे को upload करनी है और giveaway करने वाला हूँ तो उसके लिए आप अगर advance में आप मेरे चैनल को subscribe कर लेते हैं तो आपको मैं थोड़ा सा giveaway में preference दे सकता हूँ आज की वीडियो में बस इतना ही देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्री अगर आपको यह वीडियो पसंद आता तो चैनल को subscribe जरूर से कर लेजिए so thanks for watching this video guys